प्लीत दो शुर्ण बूहों से लाइसा की बात करें खायव चरन कहीं और आप पुछा जासूं तो उसमें चारव वाR, कोषळ जाता है इसा डियूम से हैं किसे से बात करीण ता है कि इनको जो है करम वार या इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ओर्डर में रगाएं तो इसलिए हमें जो है कैसे याद करना है इसे L, S, R, W ठीक है क्या है L, S, R, W L से लिसनिंग, S से स्टीकिंग, R से रीडिंग और W से राइटिंग बच्चा जो है वो पहले सुनता है फिर धेरे धेरे बोलता है फिर जो उसने सुना है जो उसने बोला है उसको वो क्या करता है पढ़ता है और फिर जो है लिखना शुरू करता है तो इसी तरीके से जो है चार स्किल्स होती है listening, speaking, reading और writing ठीक है अब इन में से कई बर question ये भी बन सकता है कि receptive skills कौन सी है और productive skills कौन सी है तो ये भी आपने ध्यान में रखना है L और R मतलब पहले वाली skill और जो third वाली skill है listening और reading ये आपकी क्या है receptive skills है और product क्या है इनका productive skills कौन सी है जो आपकी second or fourth है ठीक है कोई भी आप दो याद कर लो कि आपने करमवाइज याद किया है करनलोजिकल ओडर में कि L S R W है न तो उसी तरीके से जो पहली और तीसरी है वो आपकी receptive अगर हो गई तो आपको खुद बखुद बता चल जाएगा कि productive कौन सी जो बची है वो productive है जैसे कि second or fourth जो है वो productive language है तो इस में से जो है सरफ इस page में सही तीन चार questions बन सकते है पहले तो जो है कि चार skills कौन सी है ये question बन सकता है दूसरा बन सकता है कि इने chronological order में लगाएं जैसे कि increasing order या decreasing order में ठीक है third question बन सकता है कि receptive skills कौन सी है जो की है listening और reading और चोथा question बन सकता है productive और productive skills कौन सी है और फिर एक question बन सकता है कि input क्या है और output क्या है जो हमारी receptive skills होती है वो हमारा input होता है और उनका product जो है वो उसका क्या होता है output तो यह बहुत ही important है, इसे अपने notes में जरूर लिखेगा और हम याद रखेगा, revise जरूर कीचेगा इसे exam के लिए, next अगर हम बात करते हैं, main, अब listening skills क्या है, सबसे पहले हमने देखा कि listening skill है, तो listening skill है क्या, एक receptive skill है, यह तो मैंने आपको बता दिया, listening क्या है कि जो कुछ भी हम क्या करते हैं, सुनते हैं, बच्चा जो है पहले सुनता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे जो है, उसे बोलता है, लिखता है, पढ़ता है, तो इसी तरीके से listening कैसे हो सकती है, जो हम class में interact करते हैं, जो दूसरे बोल रहे हैं उनको सुनना, किसी की discussion को सुनना, face to face conversation होती है तो हम उसे सुनते हैं, टीवी जब हम देखते हैं, तो उनमें जो characters जो बोल रहे हैं, वो हम सुनते हैं, sermons बगरा जो मतलब की religious preachers होते हैं, वो हमें जो समझाते हैं, उनको सुनना, कि यह non-interactive जो है, उसमें मतलब बोलने का chance नहीं होता, उसमें सिरफ सुनना ही होता है, तो अब हमें जो हैं, कैसे दूसरों को listening के लिए teach करना है, कि कैसे आप देखते होंगे, आलस में जो है, LSRW होता है, तो उसमें listening का भी जो एक portion होता है, तो उसी तरीके से beginners को जो है, क्या कहा जाता है, कि वो ज्यादा से ज्यादा सुनें, जितना ज्यादा सुनेंगे, उतनी उ जो है, वो पहले सुनते हैं, फिर दीरे-दीरे बोनला शुरू करते हैं, फिर जो है धीरे-धीरे उनकी natural speech बन जाती है, पहले-पहले क्या होता है, वो shorter sentences, जो है, यूज़ करते हैं, धीरे-धीरे जो है, तो जो है वो पोस वगारा देते हैं speech में, उसकी length कम होती है, नंबर कम होते हैं धीरे धीरे जो है स्पीज बढ़ती जाती है जैसे जैसे हमारी फ्लुएंसी उसमें बढ़ती जाती है फिर उसके बाद क्या है reduce distractions and noises listening में क्या है कि अगर आप सुन रहे हो तो अगर कोई चीज आपको distract कर रही है for example कि आस्पास आपके sound है और आप सुन नहीं पा रहे हो तो वो भी listening problem में आ जाता है noise होने के कारण के बार जो है में proper समझ में नहीं आपाता जितना कि हम जो है अगर हम शानती में अकेले में बैट कर पड़े या सुने तो कौनसी equipment बगारा हम यूज कर सकते हैं listening के लिए तो यह भी question बन सकता है तो कौन-कौनसी equipment है चाहे वो TV हो गया radio हो गया या tape recorder हो गया इन सबसे जो है हम सुन सकते हैं जैसे grammar phones हो गया जैसे वो headphones बगारा हो गए यह सबसे आप सुनते हो ना फिर उसके बाद है repeat or replay दो text twice or thrice आपको बार-बार सुनना है कई बार क्या होता है कि एक बार में समझ में नहीं आपाता जो beginners होते हैं उनको तो उनको क्या करना चाहिए एक बार सुना फिर उसके बाद फिर सुना दीरे-दीरे उनको समझ में आना शुरू हो जाता है फिर है give them a listening task as home task listening news जैसे कि बोला जाता है आलस में भी कि अगर आपने जो speaking करनी है listening करनी है ठीक है listening के लिए क्या बोला जाता है कि आप जो है news सुना करो newspaper पढ़ा करो अगर आपने reading करनी है तो इसी तरीके से home task दिया जाता है जिसे कि हम listening task भी बोलते हैं ठीक है next है हमारी speaking अब speaking जो है सबसे पहले हमने L बोला मतलब listening second हमारी क्या है speaking अब speaking क्या है speaking हमारी productive skill है यह तो आपको पता ही होना चाहिए फिर इसमें जो है तीन तरह के होते हैं कौन-kौन सी होते हैं एक होते है इंटरेक्टिव एक होते है partially interactive और एक होते है non interactive और यह भी आप सम सबसे पहले उसमें और डायलोग आ गए फिर अगर हम पार्शलिय इंटरेक्टिव की बात करें तो उसमें क्या है जो स्वामन्स होते हैं या जो स्पीच होती है वो सब जो है किसके अंडर आता है speaking skill के अंडर आता है खीकर अब next अब हमारा अब क्या है कि how to teach speaking कैसे हमने बच्चों को पढ़ाना है कि वो बोले कैसे हमने उनको motivate करना है तो सबसे पहले teacher क्या करेगा उनसे communicate करेगा उनसे बातचीत करेगा तांकि बच्चे जो है वो क्या कर सके वो भी communicate कर सके आप example ले सकते हो इसको और easily understand करने के लिए कि जितने भी आजकल school है वो क्या कहते हैं कि हमारे साथ English में ही जो है बच्चे बोलें क्यों communicate English में करते हैं तांकि बच्चे जो है धीरे-धीरे आज गलत बोलेंगे, कल गलत बोलेंगे पर सो धीरे-धीरे जो है उन mistakes से सीखना है actions, जब हम बोल रहे हैं तो actions हमें करना चाहिए दूसरों को copy करना चाहिए दूसरों के साथ interaction means की बाचित करनी चाहिए और oral presentations जो हमारे सामिनार्स होते हैं वो बहुत ही इसमें important है कि oral presentation से भी बच्चा बहुत सीखता है और कुछ जो है verbal cues की हम answer दे सकते हैं अगर हमने speaking करनी है और इसमें हमें देखना है कि जो हमारा content है वो practical होना चाहिए real life से जुड़ा होना चाहिए और appropriate अगर हमें feedback मिलेगी तो हमें ज़्यादा पता चलेगा कि हम सही बोल रहे हैं या हम और क्या-क्या improve कर सके और अगर कोई communicate कर रहा है तो उसे हमें क्या नहीं करना चाहिए इंटरॉप्टर नहीं करना चाहिए और फिर उसके बाद जो है हमें fluent भी बोलना है धीरे-धीरे हमने fluency अपने बढ़ानी है accuracy हमें बढ़ानी है और ऐसी strategies हमें हमें अपनानी है जो कि हमें clear हो clarify करे means कि proper हमारे gestures हो paraphrasing हो means कि हमने ऐसे बोलना है जो कि हमारे gestures भी दूसरों को indicate करें कि हम क्या कहना चाहते हैं तो यह जो है में इस तरीके से speaking जो है वो करवा सकते हैं तो आज हमने जो है सरफ two skills की है that is listening and speaking कल जो है हम reading और writing करेंगे so hope you like this please like, subscribe and share this channel for more and more videos thank you